नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
राजभवन ने बढ़ाया Hemant की विधायकी रद्द होने पर सस्पेंस। Jharkhand राजभवन ने मुख्यमंत्री Hemant Soren की सदस्यता रद्द होने के मामले में सस्पेंस बढ़ा दिया है। ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में Hemant की विधानसभा की सदस्यता रद्द होना तो तय है, लेकिन इसे लेकर शनिवार को भी निर्वाचन आयोग को राज्यपाल रमेश बैस का आदेश नहीं भेजा जा सका। बताया जाता है कि इसमें दो से तीन दिनों का और समय लग सकता है। आयोग की अनुशंसा के बाद भी सदस्यता रद्द करने में क्यों देरी हो रही है, इस पर राजभवन द्वारा अधिकृत रूप से कोई जानकारी नहीं दी गई। बता दें, शुक्रवार तक राजभवन में जो गतिविधियां हुई थी उसके अनुसार संभावना जताई जा रही थी कि शनिवार को Hemant की सदस्यता रद्द करने का राज्यपाल का आदेश निर्वाचन आयोग को भेजा जाएगा और आयोग ही सदस्यता रद्द होने की सूचना जारी करेगा। अब शनिवार को भी इसमें राजभवन से कोई कार्रवाई नहीं होने पर यह कयास लगाए जा रहे हैं कि राजभवन में इसमें कोई जल्दबाजी नहीं करना चाहता है। 28 अगस्त को भारी बारिश। Jharkhand के एक हिस्से में रविवार 28 अगस्त को भारी वर्षा होगी। रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट स्थित मौसम केंद्र ने शनिवार को यह जानकारी दी है। मौसम की चेतावनी में कहा गया है कि Jharkhand के उत्तरी भाग में कहीं-कहीं भारी बारिश होगी। वहीं रांची में 31 अगस्त तक बादल छाए रहेंगे। हर दिन एक या दो बार हल्के से मध्य दर्ज की वर्षा होगी। इस दौरान अधिकतम तापमान 30 से 32 डिग्री के बीच रहने का अनुमान है, जबकि न्यूनतम तापमान 23 से 24 डिग्री के बीच रह सकता है। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने विधायकों संग मनाई पिकनिक। Jharkhand की राजनीति का पारा चढ़ा हुआ है, सियासी गतिविधियां उफान पर है। मुख्यमंत्री Hemant Soren द्वारा माइनिंग लीज लिए जाने के मामले में राजभवन के आदेश पर चुनाव आयोग के सूचना का इंतजार है। मुख्यमंत्री की कुर्सी को लेकर असमंजस की स्थिति बनी हुई है। इधर यूपीए ने अपनी एकजुटता दिखाई है। शनिवार की सुबह ग्यारह बजे से ही गठबंधन के विधायक मुख्यमंत्री आवास पर जुटने लगे थे। यूपीए विधायक तीन वोल्वो बस पर सवार होकर सीएम आवास से खूंटी के लतरातू पहुंचे। बता दें, डैम के किनारे बयालीस विधायकों की पार्टी चली। इस गोलबंदी के साथ यूपीए ने सरकार को लेकर नो टेंशन का मैसेज दिया। मुख्यमंत्री Hemant Soren के भाई व dumka से विधायक बसंत सोरेन दिल्ली से Jharkhand पहुंचे और बैठक में शामिल हुए। Jharkhand बोर्ड आठवीं का रिजल्ट जारी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की ओर से जैक Jharkhand बोर्ड आठवीं का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। कक्षा आठ के परिणाम जैक की आधिकारिक वेबसाइट पर उपलब्ध होंगे। कक्षा आठ के लिए बोर्ड परीक्षा जून जुलाई 2022 में आयोजित की गई थी। कक्षा आठ Jharkhand बोर्ड का परिणाम website jac dot Jharkhand dot G O V dot in या जैक रिजल्ट डॉट कॉम पर उम्मीदवारों के लिए उपलब्ध है।
बता दें, इस साल जैक कक्षा आठ परीक्षा 2022 में कुल पाँच लाख दो हज़ार सात सौ सत्तावन छात्र उपस्थित हुए, जिसमें चार लाख चौवन हज़ार एक सौ छियालीस छात्रों को उत्तीर्ण घोषित किया गया। कुल उत्तीर्ण प्रतिशत नब्बे प्रतिशत दर्ज किया गया है। सीएम हेमंत के साथ मजबूती से खड़ी है कांग्रेस, अविनाश पांडे। Hemant Soren की विधायकी पर निर्णय और Jharkhand में चल रहे सियासी संकट के बीच शनिवार को पूरे दिन महागठबंधन विधायक मुख्यमंत्री के साथ नजर आए। मुख्यमंत्री आवास पर जुटे सत्ताधारी दल के विधायकों ने एक स्वर में कहा कि विधायक पद से अयोग्यता के संबंध में राज्यपाल का फैसला जो भी आए, उनके सर्वमान्य नेता Hemant Soren ही बने रहेंगे। निजी वाहनों से जो विधायक नहीं आए थे वह भी अपने अपने नेताओं से संपर्क में रहें। वहीं शनिवार को सीएमओ में हुई बैठक के बाद सभी विधायकों को लेकर Hemant Soren खूंटी के लतरातू स्थित सरकारी गेस्ट हाउस पहुंचे। अनुबंध सहायक प्राचार्यों की बैठक हुई। Jharkhand सहायक प्राध्यापक अनुबंध संघ रांची विश्वविद्यालय इकाई की बैठक शनिवार को जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग में हुई। इसमें इस बात पर जोर दिया गया कि राज्य के सभी विश्वविद्यालयों में कार्यरत घंटी आधारित अनुबंध सहायक प्राचार्यों के नियमितीकरण के लिए स्टैचू निर्माण करने व हटाए गए शिक्षकों की सेवा बरकरार करने के लिए सरकार को कदम उठाना चाहिए। साथ ही निश्चित मासिक मानदेय की मांग की गई। बैठक में निश्चित मासिक मानदेय के साथ पैंसठ वर्ष की उम्र तक नौकरी सुरक्षित करने के लिए एक ग्यारह सदस्यीय कमेटी का गठन किया गया। कमेटी दस दिनों के अंदर सभी पक्षों को ज्ञापन देगी। सर्व शिक्षा अभियान का पैसा नहीं लौटाने वाले शिक्षकों का वेतन बंद। सरकारी स्कूलों में भवन निर्माण व चारदीवारी का काम अधूरा छोड़ने या बची हुई राशि वापस नहीं लौटाने वाले हेडमास्टरों के खिलाफ कार्रवाई होगी। जिला समग्र शिक्षा अभियान ने ऐसे स्कूलों को चिन्हित करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। आठ स्कूलों को चिन्हित करते हुए पंद्रह सितंबर तक बची हुई राशि वापस करने को कहा है। निर्धारित समय में पैसा वापस नहीं करने वाले ऐसे स्कूलों के हेडमास्टरों का सितंबर महीने का वेतन स्थगित कर दिया जाएगा। यही नहीं, एक के खिलाफ प्राथमिकी भी दर्ज करने को कहा गया है। डीईओ इंद्रभूषण सिंह ने इस मामले में आदेश जारी कर दिया है। भाजपा जनादेश का कर रही अपमान, बन्ना गुप्ता। राज्यपाल रमेश बैस के मुख्यमंत्री Hemant Soren की विधानसभा सदस्यता निरस्त करने के निर्णय लिए जाने के बाद राज्य में राजनीतिक उथल पुथल मची हुई है। राज्य में नेताओं का कहना है कि राज्य सरकार आम लोगों के लिए जिस तरह से काम कर रही है, ऐसे में भाजपा परेशान है। यहाँ की राजनीति को भाजपा दूषित करना चाहती है। Hemant Soren सरकार के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि हम लोगों के लिए काम कर रहे हैं, एक के बाद एक बेहतरीन काम कर रहे हैं। ऐसे में बीजेपी परेशान है। जब राज्य सर्वांगीण विकास की ओर बढ़ रहा है तो भाजपा चिंतित है। भाजपा किसी न किसी तरह से सरकार को गिराना चाहती है। हम सरकार को बचाना चाहते हैं। भाजपा जनादेश का अपमान कर रही है।
Jharkhand में सियासी संकट के बीच बोले मंत्री जगरनाथ महतो। Jharkhand के बोकारो जिले के भंडरादह में शनिवार को शहीद गणेश महतो के शहादत दिवस का आयोजन किया गया। इस समारोह में भाग लेने Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो हेलीकॉप्टर से पहुंचे। उन्होंने गणेश महतो की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। इस दौरान उन्होंने पत्रकारों से बातचीत में कहा कि Hemant Soren मुख्यमंत्री हैं और आगे भी रहेंगे। भाजपा द्वारा सरकार को अस्थिर करने की साजिश की जा रही है। उन्होंने कहा कि यूपीए गठबंधन के विधायक एकजुट हैं, सरकार को कहीं से कोई खतरा नहीं है। पीएम मोदी के मंत्री के सामने तेरह जोड़ आठ नहीं बता पाए हेमंत की पाठशाला के स्टूडेंट। Jharkhand के सरकारी शिक्षा व्यवस्था कैसी है, इसकी कलई शनिवार को खुल गई। बता दें, यहाँ सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले कक्षा आठवीं के छात्र न तो देश के प्रधानमंत्री का नाम बता पाए और न ही तेरह में आठ जोड़ने पर कितना होगा। व्यवस्था की यह पोल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मंत्री के सामने खुली। दरअसल केंद्रीय सामाजिक न्याय व अधिकारिता मंत्री वीरेंद्र कुमार हजारीबाग पहुंचे थे। योजनाओं का निरीक्षण करने वह दारू प्रखंड पहुंचे थे। इसी दौरान मध्य विद्यालय महेसरा पहुंच गए। स्कूल में कक्षा आठवीं वर्ग के छात्रों से उन्होंने तेरह और आठ का जोड़ बताने को कहा। वर्ग में मौजूद कोई भी छात्र जवाब नहीं दे पाया। वहां मौजूद विद्यालय के शिक्षक सहित सभी अधिकारी हैरान रह गए। धन्यवाद।